इतिहास हमें सबसे महत्वपूर्ण ये बात सिखाता है कि एक व्यक्ति इतिहास से ज़्यादा कुछ नहीं सीखता है। Philosopher Aldous Huxley का ये एक बहुत फेमस स्टेटमेंट है, जिसका सबसे ताज़ा उदाहरण हमें Afghanistan में देखने को मिला। 7 अक्टूबर 2001 को अमेरिका ने वॉर ऑन टेरर पॉलिसी के तहत ऑपरेशन एंड्योरिंग फ्रीडम Afghanistan में चलाया और प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुश और उनके बाद आने वाले बराक ओबामा ने Afghanistan से आतंकवाद को उखाड़ फेंकने और अफगानी राष्ट्र के निर्माण और समृद्धि को लोकतंत्र के आधार पर स्थापित करने को अपना लक्ष्य बताया। इसके 20 साल बाद जब अमेरिका ने अगस्त 2021 में Afghanistan को छोड़ा तो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन का कहना यह था कि Afghanistan में अमेरिका का उद्देश्य कभी भी सेंट्रलाइज्ड डेमोक्रेसी की स्थापना और अफगानी राष्ट्र के निर्माण का नहीं रहा, बल्कि अमेरिका का उद्देश्य Afghanistan से अमेरिका की जमीन पर होने वाले आतंकवादी हमलों को रोकना था, जिसमें वो कामयाब रहा। अब अमेरिका इसमें कितना कामयाब रहा, इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि वर्ष 2001 में जब अमेरिका ने Afghanistan पर हमला किया था, उस समय तालिबान का जितने क्षेत्र पर नियंत्रण था, आज तालिबान का उससे ज्यादा क्षेत्र पर नियंत्रण है। या आप कह सकते हैं कि आज तालिबान का Afghanistan के संपूर्ण क्षेत्र पर नियंत्रण है, जबकि उसके पहले शासन के दौरान उन्नीस सौ छियानवे से 2001 के दौरान उसका कभी भी संपूर्ण Afghanistan के क्षेत्र पर नियंत्रण नहीं रहा था। 11 सितंबर 2001 को अमेरिका में आतंकवादी हमले को अंजाम देने वाले आतंकवादी संगठन अलकायदा से भी तालिबान ने अपने संबंध समाप्त कर लिए हों, इसके कोई प्रमाण नहीं है, बल्कि उल्टे प्रमाण इस बात के हैं कि तालिबान ने अलकायदा से अपने संबंधों को इंटैक्ट रखा है। अमेरिका के Afghanistan में 20 साल के हस्तक्षेप के बाद केवल महिला अधिकारों और इंटरनेट एक्सेस जैसी चीज़ों को छोड़ दिया जाए तो किसी भी पैमाने पर इस हस्तक्षेप को सफल नहीं माना जा सकता। अब से लगभग 180 साल पहले विश्व की एक और साम्राज्यवादी शक्ति, या कहें कि उस समय की सबसे बड़ी साम्राज्यवादी शक्ति ब्रिटेन ने भी अठारह सौ उनतालीस में Afghanistan पर हमला किया था, जिसे हम फर्स्ट Anglo-afghan war के नाम से जानते हैं। लेकिन इस युद्ध की शुरुआत के तीन साल बाद यानी 1842 में ब्रिटिश सैनिकों और सिविलियंस को मिलाकर के बनी 16,500 सैनिकों की फौज को काबुल से पीछे हटना पड़ा। तो इनमें से केवल एक सैनिक डॉक्टर ब्राइडन ही जलालाबाद पहुंच पाया। अफगानी ट्राइब्स ने अपने छोटे मोटे हथियारों से इस पूरी सेना को समाप्त कर दिया। ये स्क्रीन पर जो आप पेंटिंग देख रहे हैं, ये लेडी बटलर द्वारा बनाई गई पेंटिंग है, जिसका नाम है oil remnants of an army. इसमें डॉक्टर ब्राइडन को जलालाबाद के बाहर अधमरी स्थिति में अभिव्यक्त किया गया है और साथ ही ये पेंटिंग Afghanistan में ब्रिटिश साम्राज्य की जबरदस्त हार को भी अभिव्यक्त कर रही है। ब्रिटेन को सेकंड Anglo-afghan war 1878 से 1880 के दौरान जरूर कुछ सफलता मिली, लेकिन इसके बावजूद भी ब्रिटेन कभी भी Afghanistan पर अपनी संपूर्ण सत्ता स्थापित नहीं कर पाया और तीसरे Anglo-afghan war 1919 में उसे Afghanistan को आज़ादी देनी पड़ी और Afghanistan को छोड़ना पड़ा। इसी तरह से सोवियत संघ ने भी दिसंबर 1979 में अपने मध्य एशियाई गणराज्यों की सुरक्षा और Afghanistan में कम्युनिस्ट सत्ता को बचाने के लिए अपनी फौज Afghanistan में उतार दी।
लेकिन 1988 तक Afghanistan में रहने के बावजूद भी सोवियत संघ अपने किसी उद्देश्य की पूर्ति में कामयाब नहीं हो सका। एक्सपर्ट्स का तो ये भी मानना है कि 1991 में सोवियत संघ के विघटन में Afghanistan ने एक बहुत बड़ी भूमिका अदा की, क्योंकि Afghanistan में हस्तक्षेप के कारण सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था बहुत बुरी तरह से प्रभावित हो गई। और अब वर्ष 2021 में विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक और सैन्य शक्ति 20 साल तक Afghanistan में रहने के बावजूद कह रही है कि Afghanistan में और समय तक टिके रहना किसी भी तरह के पॉजिटिव रिजल्ट्स की आशा नहीं देता है, इसलिए Afghanistan से अपनी फौज को बुलाना बिल्कुल जायज़ है। आखिर क्या कारण है कि Afghanistan को जीतना किसी भी साम्राज्यवादी शक्ति के लिए, किसी भी बड़ी शक्ति के लिए बेहद मुश्किल होता है, और अगर वो साम्राज्यवादी शक्ति Afghanistan को जीत भी लेती है तो Afghanistan के शासन को चलाना और उसको संभालना बेहद मुश्किल होता है और अंततः इनको हार का ही सामना करना पड़ता है। इसके सबसे प्रमुख कारणों में शामिल है Afghanistan का ज्योग्राफिकल landscape, भू आकृति और Afghanistan का tribal structure. हिंदू कुश पर्वत Afghanistan का सबसे महत्वपूर्ण पर्वत है जो Afghanistan के मध्य और दक्षिणी क्षेत्र में फैला हुआ है। Afghanistan के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में स्थित Afghanistan का प्रांत बदख्शां में ही पामीर की गांठ स्थित है, जिसको पामीर नोट कहते हैं। पामीर नोट वो स्थान है जहां पर हिमालय, हिंदुकुश, तिएन शान, कुनलुन शान और पामीर एक जगह पर मिलते हैं। साथ ही Afghanistan में रेगिस्तान की उपस्थिति और इसका अत्यधिक ठंडा मौसम इसे एक बहुत ही कठोर क्लाइमेटिक कंडीशंस प्रदान करता है। ज्योग्राफिकली Afghanistan मध्य एशिया को दक्षिण एशिया से जोड़ने वाले और पश्चिमी एशिया को पूर्वी एशिया, दक्षिण एशिया और मध्य एशिया से जोड़ने वाले मार्ग पर स्थित रहा है। मध्य एशिया की भूमि हिस्टोरिकली अलग अलग जनजातियों और एथनिक ग्रुप्स का जन्म स्थान रही है। जैसे मध्य एशिया के पांच देश कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और Turkmenistan basically Kazakh, Kyrgyz, Uzbek, Tajiks और तुर्कमान एथनिक ग्रुप्स से ही मिलकर के बने हैं। इन्हीं एथनिक ग्रुप्स के आधार पर इन पांच देशों का गठन हुआ है। अलग अलग ऐतिहासिक काल के दौरान मध्य एशिया की इन जनजातियों और एथनिक ग्रुप्स का Afghanistan में कभी व्यापार के लिए, कभी साम्राज्यी युद्धों के लिए और कभी खानाबदोश युद्धों के लिए आना जाना और बसना लगा रहा है। इससे समय के साथ अफगानी समाज के निर्माण का जो प्रमुख गठन है वो इन्हीं जनजातियों और एथनिक ग्रुप से मिलकर के हुआ है। जैसे वर्ष 2009 के एक डेटा के अनुसार Afghanistan में 99% पॉपुलेशन मुस्लिम्स हैं। इनमें 80% सुन्नी मुस्लिम और 19% शिया मुस्लिम है। Afghanistan में समाज का विभाजन एथनिक ग्रुप्स के आधार पर भी है। जैसे Afghanistan में टोटल पॉपुलेशन का 42% पश्तून है, 27% ताजिक है, 9% उज़्बेक है और 9% ही हजारा है।
इनमें भी आगे चल करके सब ट्राइब के विभाजन है, जैसे पश्तून में पोपलजई पश्तून और घिलजई पश्तून। फॉर एग्जाम्पल Afghanistan के फॉर्मर प्रेसिडेंट हामिद करजई एक पोपलजई ट्राइब से हैं, पोपलजई पश्तून हैं, और तालिबान के फाउंडर मुल्ला उमर होताकी घिलजई पश्तून हैं। पूरे अफगानी समाज का गठन इसी प्रकार से हुआ है। इन सभी ट्राइब्स के अपनी अपनी परंपराएं, रीति रिवाज, मान्यताएं और रहन सहन के तरीके रहे हैं। साथ ही इन सभी ट्राइब के अपने अपने सरदार, वॉरलॉर्ड्स भी हैं। अभी हाल ही में आपने तालिबान के खिलाफ आवाज उठाने वाले एक व्यक्ति का नाम सुना होगा, अब्दुल राशिद दोस्तम। ये बेसिकली उज़्बेक एथनिक ग्रुप्स के मिलिशिया लीडर रहे हैं। हालांकि इन्होंने Afghanistan के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट का पद भी संभाला है। इसी तरह से ताजिक एथनिक ग्रुप के प्रमुख लीडर अता मोहम्मद नूर रहे हैं। इन एथनिक ग्रुप या ट्राइब में शामिल लोगों की प्रारंभिक निष्ठा अपनी ट्राइब के प्रति और अपने लीडर्स के प्रति रही है। हिस्टोरिकली अलग अलग समय पर Afghanistan में शासन करने वाली सत्ताओं, चाहे वो मूल रूप से अफगानी हो या बाहरी हो, सभी को इन समस्याओं का सामना करना पड़ा है, क्योंकि ये ट्राइब्स न केवल बाहरी लोगों के खिलाफ लड़ते रहे हैं बल्कि इनके आपस में भी काफी मतभेद हैं और इसलिए प्रत्येक अफगानी गांव अपने आप में एक किले के रूप में तब्दील हो गया है समय के साथ। यही कारण है कि Afghanistan में शासन करने वालों का उसके शहरी क्षेत्रों पर तो प्रभाव रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप ग्रामीण क्षेत्रों में जाते हैं, भीतरी इलाकों में जाते हैं, ये प्रभाव लगभग शून्य के बराबर हो जाता है। इसलिए किसी भी सत्ता के लिए अफगानी समाज के अलग अलग प्रतिनिधियों को शासन में शामिल करना शासन की अहम जरूरत माना जाता है। ब्रिटिश साम्राज्य हो, सोवियत संघ हो या अब हाल में अमेरिका, सभी को अफगानी समाज के अलग अलग हिस्सों, ट्राइब्स और सब ट्राइब्स की तरफ से जबरदस्त रेजिस्टेंस, प्रतिरोध का सामना करना पड़ा है। साथ ही Afghanistan एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, यानी चारों तरफ से जमीन से घिरा हुआ देश है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और इकोनॉमी के दूसरे पहियों को घुमाने वाले चक्के मौजूद नहीं है। इसलिए अगर आप Afghanistan में शासन करना चाहते हैं तो आपको अपनी जेब खर्च से शासन करना पड़ेगा। इसी परिप्रेक्ष्य में जो बाइडन के उस स्टेटमेंट को समझना चाहिए जिसमें वो कहते हैं कि Afghanistan में बने रहना अनसस्टेनेबल है, इसकी ओर वो इशारा करते हैं। ऐसा नहीं है कि अमेरिका और समय तक Afghanistan में बने नहीं रह सकता था, जबकि सवाल अमेरिका के सामने सबसे बड़ा ये था कि कब तक अपनी जेब खर्च से Afghanistan में बने रहना है। इसी पूरे प्रसंग में हमें Aldous Huxley का वो स्टेटमेंट फिर से याद करना चाहिए जिसमें वो कहते हैं कि इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण बात सीखने वाली ये है कि कोई इतिहास से कुछ नहीं सीखता। अमेरिका ने न केवल अठारह से 1842 के Anglo-afghan war के सीख को भुला दिया, बल्कि खुद अपने इतिहास को भी भुला दिया। यहाँ पर अपने इतिहास को भुलाने का क्या मतलब है? अपने इतिहास को भुलाने का मतलब यह है कि सामान्य तौर से इतिहास पढ़ने वाले विद्यार्थी यही मानते हैं कि सोवियत संघ का दिसंबर उन्नीस 1979 में Afghanistan में हस्तक्षेप वस्तुतः Afghanistan की कम्युनिस्ट सत्ता को बचाने के लिए और मध्य एशियाई गणराज्यों की सुरक्षा के लिए किया गया था। लेकिन दूर अमेरिका में बैठा एक व्यक्ति ऐसा भी था जिसने ये सब प्लान किया था बहुत माइन्यूटली। इस व्यक्ति का नाम था ज़बिग्न्यू ब्रेजेंस्की। ब्रेजेंस्की अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडेंट जिमी कार्टर के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे। ब्रेजेंस्की पोलैंड मूल के थे और पोलैंड के साथ साथ ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज को सोवियत रूस के प्रभाव से मुक्त कराना चाहते थे। साथ ही वो मुस्लिम कंट्रीज को भी सोवियत रूस के खिलाफ करना चाहते थे। इसलिए उन्होंने एक पूरा प्लान किया कि सोवियत संघ का हस्तक्षेप किसी न किसी तरह से Afghanistan में सुनिश्चित कर दिया जाए, क्योंकि ब्रेजेंस्की का यह मानना था कि जिस तरह से अमेरिका के लिए वियतनाम वॉर एक डिजास्टर साबित हुआ है, उसी प्रकार से सोवियत संघ के लिए यही भूमिका Afghanistan निभा सकता है। इसलिए ब्रेजेंस्की ने अप्रैल 1978 में Afghanistan में आई कम्युनिस्ट सत्ता के खिलाफ अपनी स्पेशल फोर्सेस के माध्यम से जुलाई उन्नीस सौ उनासी, 1979 में हस्तक्षेप किया। इस स्पेशल फोर्सेस का काम Afghanistan में कम्युनिस्ट सत्ता को गिराना नहीं था, बल्कि Afghanistan की कम्युनिस्ट सरकार और सोवियत संघ को केवल ये महसूस कराना था कि अगर सोवियत संघ ने Afghanistan में हस्तक्षेप नहीं किया तो ये सरकार गिर जाएगी। सोवियत संघ इस जाल में उलझा और सोवियत संघ ने 24 दिसंबर उन्नीस सौ उनासी को Afghanistan में अपनी फौज उतार दी। जिस दिन Afghanistan में सोवियत संघ ने अपनी फौज उतारी, उसी दिन ब्रेजेंस्की ने जिमी कार्टर को एक कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज भेजा कि आपको मुबारक हो, सोवियत संघ अपने वियतनाम में प्रवेश कर चुका है। अगर आप इस पूरे हिस्टोरिकल सिनेरियो को देखते हैं तो अमेरिका ने न केवल Afghanistan में ब्रिटिश साम्राज्य के इतिहास को भुला दिया, बल्कि खुद अपने एक्सपर्ट्स द्वारा जो पॉलिसीज पूर्व में अपनाई गई हैं Afghanistan को लेकर के, जो पॉलिसीज कहीं ना कहीं Afghanistan को Graveyard of Empires मानने पर टिकी हैं, उस इतिहास को भी अमेरिका ने भुला दिया। मूल रूप से Afghanistan का landscape, भू आकृति और tribal structure हिस्टोरिकली सभी Empires के लिए एक कब्रगाह के रूप में सामने आया है, इसीलिए इसको Graveyard of Empires भी कहा जाता है। AfghanistanSeries के अगले एपिसोड में हम ये जानेंगे कि क्या अमेरिका का Afghanistan में आतंकवाद को खत्म करने के लिए किया गया हस्तक्षेप वास्तव में आतंकवाद को खत्म कर पाया है या इसके कुछ अलग ही नतीजे निकले हैं। इसलिए अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और अपने विचार मुझे कमेंट करके भी जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।